ये 2021 नियुक्ति का वर्ष होगा। हर एक क्षेत्र में रोजगार सृजन करने का संकल्प लेकर के ये 2021 को हम लोग पार करेंगे। अभी हम कानून बनाने जा रहे हैं, यहां पर कोई भी कारखाना लगेगा, सरकारी हो प्राइवेट हो, थर्ड ग्रेड फोर्थ ग्रेड में 75% लोग वहां का स्थानीय लोग होगा, झारखंडी लोग ही उसमें नौकरी करेगा, दूसरा कोई नहीं करेगा।
मंत्री हेमंत सोरेन जी के द्वारा 2021 नियुक्तियों का वर्ष घोषित किया गया है, लेकिन जितने भी नियुक्तियां होने वाली थी उन सारी नियुक्तियों को इनके नेतृत्व में रद्द कर दिया गया। ये कहते हैं कि 2021 नियुक्तियों का वर्ष घोषित किया गया है, लेकिन यहाँ के सारे स्टूडेंट कहते हैं कि 2021 नियुक्ति रद्द वर्ष है। इनके कार्यकाल लगभग दो वर्ष पूरे होने जाने वाले हैं। लेकिन अगर वैकेंसी की बात की जाए तो सिर्फ jpsc की दो सौ बावन वैकेंसी आई हुई थी और इसलिए ये दो सौ बावन वैकेंसी आई हुई थी क्योंकि इनके अधिकारियों और मंत्रियों और नेताओं के रिश्तेदारों के कुछ लड़के बेरोजगार थे और इन सारे पदों पे उनको लाना ज़रूरी था, इसलिए ये एग्ज़ाम में बड़ी धांधली हुई है। लेकिन यहाँ के स्टूडेंटों को, पढ़ने वाले स्टूडेंटों को यह पता चल गया कि यहाँ बड़ी धांधली हुई है, क्योंकि ऑनलाइन का अब ये ज़माना है, लोग यहाँ सारी चीज़ों को देख पा रहे हैं। तो इन सारे नेताओं का पसीना छूट गया है और अब ये आगे आकर के बताना नहीं चाह रहे हैं। जानकारी इनको सभी है कि क्या हुआ है एग्जाम में, लेकिन ये बताना नहीं चाह रहे हैं आगे आकर के, क्योंकि इनकी बहुत बड़ी गलती है। या तो ये आयोग की गलती हो, या यहाँ अधिकारियों की गलती हो, या कोई मंत्री की गलती हो, कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हाथ लोगों का है, तो इतनी बड़ी गलती हो पाई है। तो गलती इन लोग की हुई है, इसलिए इन लोग आने आगे आना नहीं चाहते हैं। अब कह रहे हैं कि 15 नवंबर को कई विज्ञापन जारी किए जाने की संभावना है या तो घोषणा की जाएगी, लेकिन ये कोई घोषणा नहीं की जाएगी 15 नवंबर को। बस आपको प्रलोभन दिया जा रहा है क्योंकि पंचायती राज चुनाव सामने है और वे आपके पावर, आपके पास जो पावर है मत के रूप में, वो आपका उपयोग करेंगे, फिर आपकी पावर लेकर के आपके ऊपर ही अप्लाई करेंगे। तो आपको झांसा में नहीं आना है। ये 15 नवंबर को कुछ नहीं होगा, सिर्फ आपको प्रलोभन दिया जाएगा। तो आप चीज़ें समझ समझ रहे होंगे, इनके प्रलोभन में नहीं आना है। आपको लगातार आंदोलन करने हैं। जहाँ जहाँ आपको एड्रेस बताया जा रहे हैं आप वहाँ जाएं, कोशिश करेंगे कि हम भी वहाँ आएँ और इन आंदोलन को आगे बढ़ाने में अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाएं।
आप लोगों की ही जीत होगी, क्योंकि आप लोग सच की राह पे हैं। यहाँ धांधली कुछ लोगों के द्वारा किया गया है। इस राज्य के निवासी हैं आप लोग। वैकेंसी आने से पहले दिन रात मेहनत करते हैं आप लोग, कोई भी वैकेंसी आने का इंतज़ार करते हैं आप लोग, लेकिन ये नेता, ये मंत्री ऐसे ऐसे पद पे अनपढ़ लोगों को बैठा देते हैं और, और उम्मीद करेंगे विकास का, शिक्षा का, या तो कई दूसरे राज्य वालों को पैसा के लालच में इन सारी वैकेंसियाँ को सौंप देते हैं। तो आपको छोड़ना नहीं है। अगर आप जैसे युवा इस आंदोलन को बढ़ाने में कामयाब नहीं हुए, इस आंदोलन में अगर सफलता नहीं प्राप्त किए, तो ज़िंदगी की पहली असफलता आपकी यही होगी। इस आंदोलन को बढ़ाने में हम लोग पूरी मदद करेंगे।